हेलो स्टूडेंट्स, अब हम लोग क्लास फोर का चैप्टर सिक्स नाव बनाओ नाव बनाओ का प्रश्न उत्तर देखेंगे। पहला प्रश्न है, पहले हेडिंग देखिए कविता से, यानी कि कविता से पूछा गया कविता के जो अंदर है। क्या कहते मेरे क्या बस का, ये हेडिंग दिया हुआ कि क्या मतलब कह रहे हो मेरे क्या बस का है। भैया ने क्या बहाना किया, क्यों? तो भैया ने इसका उत्तर लिखेंगे, भैया ने बहाना बनाया कि नाव बनाना मेरे बस का काम नहीं है। इसका कारण यह था कि भैया को बाजार से कागज लाकर नाव बनाने में आलस आ रहा था। कविता में आपने पढ़ा ही होगा कि भैया बाजार नहीं जाना चाहते थे, उनको आलस आ रहा था, तो इसीलिए वही उत्तर होगा कि भैया को बाजार जाने में आलस आ रहा था, इसीलिए वो बहाना बना रहे थे। अब आते हैं दूसरे प्रश्न पर। पहले इसका हेडिंग देखेंगे, बूंदों लहरों लड़ती बढ़ती। कौन बूंदों और लहरों से लड़ते हुए आगे बढ़ रही है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, कागज की नाव बूंदों और लहरों से लड़ते हुए आगे बढ़ रही है। जब पानी कहीं लगता है, बारिश होती है, अब जब आप नाव तैराएंगे ना, नाव जब उसमें कागज की नाव बना के और उसमें डालेंगे तैरने के लिए, तो ऊपर नीचे ऐसे करके लहरों में बढ़ आगे बढ़ती जाती है। अब आते हैं प्रश्न नंबर तीन पर। गुल्लक भारी अपनी खोलो, ये हेडिंग है। तो पूछ रहा है प्रश्न, किसकी गुल्लक भारी है, किसकी गुल्लक हल्की है? तो इसका उत्तर होगा, भैया की गुल्लक भारी है तथा बच्चे की हल्की है। कविता में भी इसका जिक्र हुआ है कि गुल्लक भारी अपनी खोलो, बच्चा जो कह रहा है हल्की नहीं मेरी टटोलो, उसका गुल्लक हल्का था और भैया की गुल्लक भारी थी। अब हम लोग अगले प्रश्न पर आते हैं। यहाँ हेडिंग लिखा हुआ है नाव की कहानी। तो देखते हैं प्रश्न, एक बार फिर से कविता पढ़ो। इस कविता में एक नाव के बनने और पानी में सफर करने की कहानी छिपी है। मान लो तुम ही वह नाव हो। अब अपनी कहानी सबको सुनाओ, शुरुआत हम कर देते हैं। मैं एक नाव हूँ, मैं कागज़ से बनी हूँ, मुझे एक लड़के ने बनाया, उसका नाम तो मुझे नहीं पता पर। तो अब इसका उत्तर लिखेंगे, वह मेरे बनने पर बहुत ही खुश हो गया। रिमझिम रिमझिम बारिश हो रही थी, चारों ओर पानी भर चुका था। उसने मुझे पानी में छोड़ दिया। मैं पानी के लहरों के सहारे आगे बढ़ रही थी, तभी बहुत तेज बारिश होने लगी। मैं पूरी तरह भीग गई और बिजली के एक खंभे के पास जाकर रुक गई। इसमें बताया गया कि एक बच्चे ने नाव बनाया और <clears throat> वह मेरे बनने पर बहुत ही खुश हो गया। जब नाव बन के, बना के वह बहुत खुश हुआ और रिमझिम रिमझिम बारिश हो रही थी, चारों ओर पानी भर चुका था, तो चारों तरफ़ पानी भरा था, तो उसने नाव को पानी में छोड़ दिया और नाव पानी में आगे बढ़ने लगी। तभी बहुत तेज बारिश होने लगी, मैं पूरी तरह भीग गई। नाव जब बहुत तेज बारिश होती है, जब आप नाव तैराएँगे तो भीग जाएगी, तो वो जाकर रुक जाती है। अब हम लोग अपने अगले प्रश्न की तरफ़ बढ़ते हैं। आहा बारिश, ये हेडिंग दिया हुआ है। तो तुमने बरसात पर पहले भी कभी कोई कविता या लोकगीत सुना होगा, उसे नीचे दी गई जगह में लिखो। यानी आपको बरसात पर एक अपने मन से अच्छा सा अच्छी सी कविता बनाना है। तो मैं यहाँ एक कविता आपको बना के लिख रही हूँ, समझा रही हूँ। तो हम लोग कविता बनाएँगे। वर्षा आई वर्षा आई, रिमझिम रिमझिम वर्षा आई, घने काले बादल आए, उमड़ घुमड़ कर नप्पड़ छाए, मोर नाचने लगे मस्त हो, मेढक ने भी गीत सुनाए, नभ बिजली लगी चमकने, सोधी धरती लगी महकने, रंग बिरंगी नाव चल पड़ी, चंचल सी लहरों पर बहने, धरती पर भी हरियाली छाई, रिमझिम रिमझिम बरसाई। ये कविता मैंने अपनी तरफ़ से बनाया है। जैसे इस पाठ में कविता है ना पानी के और नाव के ऊपर, ऐसे ही नाव के ऊपर एक कविता बनानी है। तो ऐसे मैं इसको समझा भी देती हूँ आपको। वर्षा आई वर्षा आई, रिमझिम रिमझिम वर्षा आई, यानी बार जब बारिश होती है तो रिमझिम रिमझिम बार नहीं बरसता है। काले घने <clears throat> घने काले बादल आए, खूब बादलों में जब पानी बरसना होता है तो बादल पूरा काला एकदम हो जाता है, घना हो जाता है। उमड़ घुमड़ कर नप्पड़ छाए, यानी बादल में सब बादल छा जाते हैं आसमान में। मेढक ने भी मोर नाचने लगे मस्त हो, जब बारिश होती है तो मोर खुशी से मस्त होकर नाचने लगते हैं। मेढक ने भी गीत सुनाए, जब बारिश होती है तो आप मेढक की आवाज़ सुनते होंगे, तो मेढक ने भी गीत सुनाए। न बिजली लगी चमकने, आकाश में बिजली चमकने लगी, सोंधी धरती लगी महकने। जब बारिश होती है ना, बारिश के बूंदे धरती पर पड़ती है तो उसमें अजीब सी एक सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है। रंग बिरंगी नाव चल पड़ी, यानी रंग बिरंगा रंगीला नाव बना के मतलब लोग बच्चे छोड़ते हैं तो वही रंग बिरंगी नाव चल पड़ी।
चंचल सी लहरों पर बहने, यानी लहरें जो ऊपर नीचे करती है, उस पर बहने के लिए नाव चल पड़ी। धरती पर भी हरियाली छाई। जब बारिश होती है तो चारों तरफ़ हरियाली हरियाली ही नज़र आती है। चारों तरफ़ पेड़ पौधे हरे भरे हो जाते हैं। एकदम हर तरफ़ ये मैदान में हरी हरी घास दिखने लगती है। तो धरती पर भी हरियाली छाई, रिमझिम रिमझिम बरसाई। तो रिमझिम रिमझिम बरसाई। इसमें ना बुक में आप लोग देखेंगे ना, ये बुक में भी ये दिया हुआ है। इसको आप चाहें तो बुक में भी लिख सकते हैं और इसको कॉपी में भी लिख, कॉपी में तो लिखना ही है, इसको चाहें तो आप बुक में ये पेज नंबर फोर्टी सेवन में ये है, स्पेस इसका जगह दिया हुआ है, वहाँ आपको मन करे तो इसको बुक में लिख लीजिएगा और इसको कॉपी में भी लिखेंगे। अब हम अपने अगले प्रश्न की तरफ़ बढ़ते हैं। इस कविता को पढ़ते समय तुम्हारे मन में कई चित्र आए होंगे, उनके बारे में बताओ या चित्र बना। जब ये नाव बनाओ कविता आप पढ़ रहे हैं तो आपके मन में तरह तरह के चित्र आए होंगे ना कि कैसे बारिश होती है, कैसे क्या होता है। तो इसका उत्तर लिखेंगे। इस कविता को पढ़ते समय हमारे मन में कागज़ की नाव, बरसात के दिन तथा बचपन में खेल कूद के चित्र याद आते हैं। जब कविता हम लोग पढ़ रहे हैं तो मन में आता है ना कि कागज़ की नाव कैसे हम लोग बनाते थे जो बहुत छोटे थे, और कोई कोई बच्चे तो थोड़े बड़े भी हो जाते हैं तो मस्ती करने के लिए बनाते हैं, और कैसे पानी बरसता है तो बचपन में खेल कूद के चित्र याद आते हैं। इसमें देखिए एक प्रश्न इसमें दिया हुआ उनके बारे में बताओ या चित्र। आप ना एक इसमें पेज नंबर फोर्टी एट में भी ये दिया हुआ है प्रश्न, इसमें आप नाव का एक चित्र बनाइएगा। ये आप देखेंगे तो मिल जाएगा पेज नंबर फोर्टी सेवन में। आंसर लिखना है और एक कागज़ की नाव आप फोर्टी एट पेज नंबर में बनाइएगा। अगला हम लोग प्रश्न देखते हैं, हेडिंग है सचमुच। पानी सचमुच खूब पड़ेगा। सचमुच का इस्तेमाल करते हुए तुम भी दो वाक्य बना। सचमुच मतलब ये दिया हुआ है ना कि सचमुच पानी सचमुच खूब पड़ेगा, तो हम सचमुच से क्या वाक्य बनाएँगे? पहला वाक्य बनाएँगे सचमुच बादल घिर आए हैं। दूसरा वाक्य हम लोग बनाएँगे सचमुच पानी जमकर बरसा। अब हम लोग अगले प्रश्न की तरफ देखते हैं। सात समुद्र घिर घिर कर बादल छाया है, सात समुद्र भर लाया है। पता करो सात समुद्र कौन कौन से होंगे जिनसे बादल पानी भरकर लाया है। तो पहला होगा हिंद महासागर, दूसरा होगा प्रशांत महासागर, तीसरा अटलांटिक महासागर, चौथा उत्तरी ध्रुव महासागर, पांचवा दक्षिणी ध्रुव महासागर, छठा अरब सागर और सातवां बंगाल की खाड़ी। इसको आप लोगों को याद भी करना है, ये सातों ये इसका नाम।
अब अगला हम लोग प्रश्न देखेंगे, क्या सचमुच बारिश के बादल समुद्र से पानी लाते हैं? वे इतना सारा पानी कैसे लाते होंगे? आपस में बातचीत करके पता करो। तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, हाँ, बारिश के बादल सचमुच समुद्र से पानी लाते हैं। सूरज की गर्मी से समुद्र का पानी भाप बनकर आकाश में चला जाता है। वहाँ इकट्ठी हुई भाप धीरे धीरे ठंडी होकर पानी की बूंदों की शक्ल ले लेती है। वही बूंदें बादल का रूप लेकर पानी बरसाने लगती है। अब हम लोग अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हेडिंग दिया हुआ है, आई बरसात। बरसात के दिनों में अक्सर घरों के दरवाजे और खिड़कियों से पानी की बौछार आ जाती है। कभी-कभी छत से पानी टपकता है, सीलन भी आ जाती है। ऐसी स्थितियों से निपटने के लिए तुम्हारे घर में क्या-क्या किया जाता है? कभी-कभी मकान हम लोगों का जब पुराना हो जाता है किसी किसी का, तो उसमें से पानी टपकने लगता है या छत में देखने पर दीवार गीला गीला सा लगता है, उसको सीलन बोलते हैं। तो वही पूछ रहा है कि ऐसी परिस्थितियों से निपटने के लिए क्या किया जाता है। तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, जब हमारे घर के दरवाजे और खिड़कियों से पानी की बौछार आती है तब हम सारे दरवाजे और खिड़कियाँ बंद कर लेते हैं। जब छत से पानी टपकता है, प्लास्टिक बिछा दिया जाता है। बाद में टपकने वाली या सीलन वाली जगह को मरम्मत कराई जाती है। ऐसा होता है ना कि जैसे कभी-कभी पानी टपकने लगा तो तत्काल उसके उपाय के लिए हम लोग उस पर प्लास्टिक रख देते हैं ताकि पानी नीचे ना आ पाए। और बहुत ज़ोर से बारिश होती है, जब छींटे आते हैं तो हम लोग अपने दरवाजे खिड़कियों को बंद कर लेते हैं। और बाद में जैसे पानी टपक रहा है तो जब बारिश छूट जाती है तो हम अपने छत को या जहाँ से पानी आ रहा है तो उसको हम लोग मरम्मत कराते हैं, यानी कि उसको हम लोग ठीक कराते हैं। अब हम लोग अगले प्रश्न की तरफ देखते हैं। बारिश के मौसम में गलियों और सड़कों पर भी पानी भर जाता है। तुम्हारे मोहल्ले और घर के आसपास बारिश आने पर क्या-क्या होता है बताओ। तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, हमारे मोहल्ले और घर के आसपास बाहर जाने पर साली सारी गलियाँ पानी से भर जाती हैं। थोड़ी देर में पानी सीवर में बह जाता है। जब हम लोग बारिश होती है, जब हम बाहर निकलते हैं तो देखते हैं ना चारों तरफ गली मोहल्ले में पानी भर जाता है, लगता है कि चलने का कहीं जगह नहीं होता है। बाहर निकलते हैं तो ऐसे पानी को पानी के बीच से होके जाना पड़ता है। लेकिन जब थोड़ी देर इंतज़ार करते हैं, थोड़ी देर रुक जाएंगे तो सारा पानी नाले में बह जाता है, वही सीवर में बह जाता है।
अब हम देखते हैं अगला प्रश्न, काम वाले शब्द हेडिंग है। पिछले साल रिमझिम में तुमने पढ़ा था कि बनाना काम वाला शब्द होता है। काम वाले शब्दों को क्रिया कहते हैं। इस कविता में ढेर सारी क्रियाएं या काम वाले शब्द आए हैं, उन्हें छांटो और नीचे लिखो। कविता में आया हुआ है बहुत सारा, पढ़ेंगे तो अभी मैं बताती हूँ। जैसे आना, घिरना, छाना, लाना, पढ़ना, धरना, भरना, लहराना, खोलना, टटोलना, चलाना, अड़ना, लड़ना, बढ़ना, गढ़ना और हरसाना। तो ये सब क्या हो गए? ये सब काम वाले शब्द हो गए। ये आप कविता पढ़िएगा ना तो इसमें ये सब सारे शब्द आए हुए हैं, आप ढूंढिएगा तो ये सारे शब्द आपको कविता में मिल जाएंगे। अब हम इसी अगला प्रश्न देखेंगे जो इसी से संबंधित है। तुमने जो क्रियाएं छांटी हैं वर्णमाला के हिसाब से उन्हें क्रम में लगाओ। यानी कि जो ये क्रियाएं आप छांटी हैं ना, तो इसको ये जो क्रियाएं लिखे तो वर्णमाला के हिसाब से कौन पहले आएगा और कौन बाद में आएगा, इसे आपको छांटना है और लिखना है। तो पहले आएगा अड़ना, आना, खोलना, गढ़ना, घिरना, चलाना, छाना, टटोलना। और अगला आएगा धरना, पढ़ना, बढ़ना, भरना, लड़ना, लहराना और लाना। ये ऊपर वाले प्रश्न नंबर नौ में अपने ये काम वाले शब्द छांट के लिखे और प्रश्न नंबर दस में जो काम वाले शब्द अपने छांटे हैं उनको आपको वर्णमाला के हिसाब से जब लगाएंगे तो ये ऐसे ही आएगा। तो ये हो गए प्रश्न, ये सारे प्रश्न उत्तर हो गए। अब आप इन प्रश्न उत्तर को याद करिएगा और इसको कॉपी में भी लिखिएगा।